हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले।
जय श्री कृष्णा दोस्तों, sankalp coaching ganganagar में आपका स्वागत है। मैं Shashi Bhushan Sharma, computer science and I T faculty Jaipur, आज आपके लिए इस वीडियो के माध्यम से Library Science रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट इसका लाभ ले सके। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इस प्रकार के कुछ लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों की श्रृंखला में आपके बीच नए नए वीडियो आप तक मैं पहुंचा सकूं। अब आगे चलते हैं क्वेश्चनों की श्रृंखला पे। क्वेश्चन नंबर एक, मीरा शब्द का संबंध किससे है? Option A hybrid computer, option B digital computer, option C super computer, option D mini computer. तो दोस्तों, मीरा शब्द का संबंध हमारे सुपर कंप्यूटर से है, जो नवंबर दो हज़ार सत्रह तक वर्ल्ड का ग्यारहवां फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है, जिसे आई बी एम कंपनी द्वारा विकसित किया गया। सुपर कंप्यूटर में दो या दो से अधिक कंप्यूटर प्रोसेसर पैरेलल फॉर्म में लगे रहते हैं, जिससे मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना आसान होता है। क्वेश्चन नंबर दो, कोहा लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर किस ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित है? Option number A Linux, option number B M S Window, option number C Unix, option number D M S DOS. तो दोस्तों, कोहा लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर हमारे लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पर आधारित है। लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका source code free of cost उपलब्ध होता है। कोहा हमारा काफ़ी प्रचलित व लोकप्रिय एक लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर है जो स्थायी रूप से सत्ताईस अगस्त दो हज़ार चौदह से प्रचलन में है। तीन, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? Option A Hotbot, option B AltaVista, option C Unix, option D Yahoo. तो दोस्तों, आंसर होगा option number C Unix. Search engine internet के माध्यम से सूचनाओं को कीवर्ड के रूप में खोजकर हमें प्रस्तुत करता है। आंसर सी यूनिक्स इसलिए होगा क्योंकि यूनिक्स एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कंप्यूटर की समस्त एक्टिविटी को रन करता है, जबकि सर्च इंजन सूचनाओं को इंटरनेट के माध्यम से कीवर्ड के रूप में खोजता है। क्वेश्चन नंबर चार, ओपेक का पूर्ण नाम क्या है? Option A online public access catalogue, Option B O E O public academy, option C online preserving and cataloguing, option D online public academy. तो दोस्तों ओपेक एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत लाइब्रेरी लिस्ट को एक साथ कई रीडर्स द्वारा देखा जा सकता है, जिन्हें कंप्यूटर द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, अर्थात कंप्यूटर द्वारा प्रदर्शित करने की प्रक्रिया ओपेक कहलाती है। यह लाइब्रेरी लिस्ट का एक नवीनतम रूप है जिसे सिंपली लाइब्रेरी कैटलॉग के नाम से भी जाना जाता है। तो आंसर होगा A option online public access catalogue. पाँच, ग्रंथालय एवं सूचना विज्ञान के क्षेत्र में भारत में कंप्यूटर का प्रयोग कब आरंभ हुआ? ऑप्शन ए साठ के दशक में, ऑप्शन बी अस्सी के दशक में, ऑप्शन सी नब्बे के दशक में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हमारे भारत में लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर का विकास उन्नीस सौ साठ के दशक से ही प्रारंभ हो गया था और उन्नीस सौ अस्सी के दशक में लाइब्रेरी सॉफ्टवेयर के कार्यों में गतिशीलता आई थी, जिसे उन्नीस सौ नब्बे के आसपास लोकप्रियता मिली थी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए साठ के दशक में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ईथरनेट संबंधित है। Option A LAN, option B WAN, option C MAN, option D RAN. तो दोस्तों ईथरनेट एक लोकप्रिय लैन नेटवर्क है। तो इसका आंसर होगा A option local area network. Question number सात, लोटस क्या है? Option A operating system, option B system software, option C application software, option D utility software. तो दोस्तों इसका आंसर होगा option C application software. Application software ऐसे प्रोग्रामों का समूह है जिनके द्वारा यूजर्स कंप्यूटर्स में किसी न किसी प्रकार से डॉक्यूमेंट्स को तैयार करते हैं, अर्थात ऐसे सॉफ्टवेयर जो यूजर को विभिन्न रूप से डॉक्यूमेंट्स तैयार करने में मदद करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, कौन सा प्रोटोकॉल I P address निर्दिष्ट करता है? Option A F T P, option number B S M T P, option number C H T T P, option number D D H C P. दोस्तों इंटरनेट के माध्यम से हम जब सूचनाओं को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक आदान प्रदान करते हैं तो सूचनाओं को इंटरनेट के माध्यम से आदान प्रदान करने के लिए बनाए गए नियमों का समूह या सेट ऑफ रूल्स प्रोटोकॉल कहलाता है।
तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा, D S C P, dynamic host configuration protocol. जब कोई भी कंप्यूटर इंटरनेट के या नेटवर्क के सर्वर से जुड़ता है तो ऑटोमेटिक उसका एक I P address यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस जनरेट होता है, जिससे उस कंप्यूटर सिस्टम की इंटरनेट पर पहचान होती है। I P address उपलब्ध होने की ये जो प्रक्रिया है D S C P protocol के माध्यम से, यह है एक ऑटोमेटिक प्रक्रिया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निकनेट का मुख्यालय कहाँ है? Option A New Delhi, option B Hyderabad, option C Calcutta, option D Bangalore. N I C National Informatics Centre यह भारत में नई दिल्ली में स्थित है। यह भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का एक हिस्सा है, जिसे नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में स्थापित किया गया और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। तो ऑप्शन होगा दोस्तों ए ऑप्शन नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर दस, ई प्रिंट्स सॉफ्टवेयर स्थायी रूप से प्रचलन में है। ऑप्शन ए सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार अठारह, बी ऑप्शन तेरह फरवरी दो हज़ार अठारह, सी ऑप्शन उनतीस मार्च दो हज़ार अठारह, डी ऑप्शन छब्बीस जनवरी दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों ई प्रिंट्स एक free and open source software है जो ओपन एक्सेस रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कंप्लीट करता है और प्रोटोकॉल के माध्यम से डेटा को बनाने का कार्य करता है। तो इसका स्थायी रूप से प्रचलन हमारे उनतीस मार्च दो हज़ार अठारह से है और इसका प्रारंभिक प्रचलन पंद्रह अगस्त दो हज़ार सत्रह से हुआ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उनतीस मार्च दो हज़ार अठारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक जी बी बराबर होता है। ऑप्शन ए दो की पावर दस बाइट्स के, ऑप्शन बी दो की पावर बीस बाइट्स के, ऑप्शन नंबर सी दो की पावर तीस बाइट्स के, ऑप्शन नंबर डी दो की पावर चालीस बाइट्स के। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा है वन जी बी इक्वलेंट to, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी टू की पावर थर्टी। ऑप्शन क्या होगा? दो की पावर तीस बाइट्स के। क्यों? क्योंकि टू की पावर टेन यानी कि one thousand twenty four bytes पूछा है, तो one twenty four thousand into one twenty four thousand into one twenty four thousand, जब एक हज़ार चौबीस को तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी टू की पावर थर्टी बाइट्स बनती है और टू की पावर थर्टी जो बाइट्स होती है वो एक जी बी के बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जब डेटा एक साथ ग्रुप में प्रोसेस किया जाता है तो वह कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है? Option A batch processing operating system, Option B time sharing operating system, option C distributed operating system, option D real time operating system. दोस्तों, ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कंप्यूटर सिस्टम की समस्त क्रियाविधि को क्रियान्वित करता है, यानी कि प्रत्येक कंप्यूटर सिस्टम में एक ऑपरेटिंग सिस्टम का होना अति आवश्यक होता है। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि वह कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो डेटा को एक साथ ग्रुप में प्रोसेस करता है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों option A batch processing operating system, क्योंकि इस बैच प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत एक समान प्रकार के कार्यों को एक साथ ग्रुप या बैच के रूप में क्या किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है। तो सही आंसर होगा इसका option A batch processing operating system. Question number thirteen, ग्रंथालयों में स्वचालन लागू करने से क्या लाभ नहीं होता है? ऑप्शन ए कार्य में सरलता, ऑप्शन बी कार्य में शिथिलता, ऑप्शन सी कार्य में परिशुद्धता, ऑप्शन डी कार्य में शीघ्रता। तो दोस्तों, हमारे लाइब्रेरी ऑटोमेशन प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य हमारी लाइब्रेरी की गतिविधियों को कंप्यूटर द्वारा क्रियाशील बनाना था, अर्थात लाइब्रेरी की जो भी गतिविधियां हैं उन्हें कंप्यूटर का उपयोग करके गतिशीलता लाना है। हमारे वैज्ञानिक थे सालमोन, उन्होंने कहा था कि लाइब्रेरी की जो भी एक्टिविटी है, चाहे वो ऑटोमेटिक है चाहे सेमी ऑटोमेटिक है, उस प्रक्रिया में हमारी जो भी डेटा प्रोसेसिंग होती है वो डेटा प्रोसेसिंग हमारे कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा की जाती है। तो प्रश्न में हमसे पूछा है कि डेटा प्रोसेसिंग में क्या लाभ नहीं होता है, तो लाभ हमारा ऑप्शन बी होगा, कार्य में शिथिलता। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, टीजर्स में प्रयुक्त पदों में किस प्रकार का संबंध होता है? ऑप्शन ए शब्दार्थ संबंधी, बी पदानुक्रमीय, सी सहचर्य, डी इनमें से सभी संबंधित हैं। तो दोस्तों, टीजर्स हमारे M S Word application software में उपयोग किए जाने वाले समानार्थी शब्दकोश होते हैं जो डॉक्यूमेंट से मिलते जुलते टेक्स्ट से संबंधित होते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए शब्दार्थ संबंधित। Question number fifteen, Android operating system के जनक हैं? Option A Robert Noyce, option B Jack Kilby, option C Larry Page, option D Andy Rubin. तो दोस्तों, एंड्रॉयड वर्तमान समय का मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है जो एक लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसे गूगल कंपनी द्वारा विकसित किया गया। इसके जनक एंडी रूबिन हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी एंडी रूबिन। धन्यवाद दोस्तों, आपको क्वेश्चंस पसंद आए हों तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं इस प्रकार के प्रश्नों की श्रृंखला आपके बीच और नई नई ला सकूं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, बाय बाय।